तो हलो एवरिवन तो कैसे आप सभी उमीद आप सभी अच्छे होंगे तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हर्याना कॉलिज सेकिंड और थर्ड येर के जो एडिमीशन है कैसे होंगे साथ में ही मैं आपको बताऊंगा कि आपकी जो फीश है वो कैसे कटवानी आपको तो वीडियो को सुरूर से लेकर एंड तक जरूर देखना ताकि आपका कोई डाउट नहीं राजाए चलो तो देखते हैं तो इसके लिए आप सबसे पहला आजाएंगे गूगल पर और यहां आप टाइप करेंगे एर्पी पोर्टल अगर सर्च करेंगे तो आपके पास यह सबसे उपर में यह लिंक आ जाएगा एर्पी पोर्टल हाइर एजुकेशनर यहाना तो आपको इस पर क्लिक करना है तो आपके पास कुछ ऐसा इंट्रफेस आपके सामने आएगा तो आपको सबसे पहले यहां पर स्टूडेंट लोगिन का जो ओप्शन दिख रहा है इस पर आपको यहां पर क्लिक करना है नेक्स्ट आपको यहां अपना जो कोलीज का रूल नंबर फिल करना और यहां आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना जो आपने एडमीशन के टाइम दिया था तो मैं fill कर रहा हूँ तो मैंने यहाँ पर अपना college roll number और यहाँ पर mobile number रहो fill कर दिया है next आपको यहाँ पर generate OTP वाले option पर click करना है तो आपके mobile number पर 5 digit का एक OTP जाएगा वो आपको next इसमें fill करना है तो मैं यहाँ पर generate OTP वाले option पर click कर रहा हूँ तो OTP को fill करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा interface है जो सामने आएगा तो इसमें आपको मैं बता रहा हूँ कि यहाँ आपको first आपको यहाँ पर अपना नाम देखने को मिलेगा next आपने किस college से first year की है वो यहाँ पर इसका नाम दिखा हूँ है college का next यहाँ पर अपकी registration ID लिखी हूई है और यहाँ आपका collegeable number है और यहाँ आपका course है जो आप क्या कर रहे हैं लिखा हूँ है तो आपको सबसे पहले यहाँ पर only यहाँ पर fees आपको pay करनी है याँ इसलिए आपको इस option पर क्लिक करके अपनी यहाँ आपको fees पे करनी है तो आप यहाँ इस पर क्लिक करके अपनी fees है जो pay कर सकते हैं तो आज की वीडियो में मैंने बताएगा आप कैसे अपना second और third year के जो student है कैसे अपना admission है जो कर सकते हैं और अपनी fees साथ में कैसे pay कर सकते हैं तो वीडियो कैसे लगी कमेंट में जरूर लिखना लिखना थैंक्स वर वाचिंग दिस वीडियो